Of skill development and entrepreneur DGT द्वारा एक लेटर जारी हो चुका है regarding engagement of guest faculties in NSTI जो एन हैं, जो भारत सरकार द्वारा संचालित की जा रही हैं, उसमें गेस्ट फैकल्टी या ट्रेनिंग ऑफिसर की संविदा भर्ती आई हुई है। तो उसके लिए जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं और जो लोग भी उसकी पात्रता कंडीशंस जो हैं फुलफ़िल करते हैं, वो लोग इस पर जाके अप्लाई कर सकते हैं। और मैं ये बताना चाहूँगा कि जो भर्ती ये निकली हुई है, इसमें एक बहुत अच्छा जो पेमेंट रखा गया है सभी के लिए। इसकी जो पेमेंट है वो दो सौ रुपये से लेके पाँच सौ रुपये प्रति घंटा के हिसाब से रखी गई है एज़ पर नॉर्म्स। और जो इसमें जो भर्ती होनी है, जो ट्रेनिंग ऑफिसर की जो भर्ती होनी है, उनमें जो भर्ती होने का क्राइटेरिया रखा गया है वो एज़ पर डीजीटी नॉर्म्स रखा गया है। तो कोई भी ऐसा बच्चा जो डिग्री या बीटेक या बीई किया हुआ है, उसके पास एक साल का अनुभव होना चाहिए और सी आई सी टी आई का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और अगर उसने डिप्लोमा किया हुआ है तो उसके पास दो साल का अनुभव और सी टी आई का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और अगर I T I किया हुआ है तो उसके पास तीन साल का सर्टिफिकेट, तीन साल का एक्सपीरियंस और एक साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए। वही लोग इसमें पात्र हैं। और मैं ये बताना चाहूँगा कि ये जो वैकेंसी है ये केवल अभी तीन महीने के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है और ये आगे फर्दर इंक्रीज़ भी टाइम पीरियड किया जा सकता है। तो जो लोग भी इसमें इंटरेस्टेड हैं वो हमारे वीडियो से कनेक्टेड रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो से कनेक्टेड रहें, फॉरवर्ड ना करें, जिससे कि आप स्टेप बाय स्टेप पूरे जो प्रोसेस है इसका वो जान सकें और कहाँ पे कितनी सीट्स हैं वो जान सकें। तो ये जो वैकेंसी है ये बहुत ही बड़ी वैकेंसीज़ हैं, लगभग हर एन एस टी I में कम से कम पाँच पाँच छः छः सीट्स खाली हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो आपके सामने जो लेटर है ये एज़ पर डीजीटी द्वारा ये लेटर जारी किया गया है। तो आप ये लेटर हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं एन एस टी I Kolkata जो है, जो हावड़ा में स्थित है, उसमें फाउंड्री मैन की जो है वो एक सीट खाली है, मशीनिस्ट टू ईयर में एक सीट खाली है, कारपेंटर में एक सीट खाली है, कोपा कंप्यूटर एप्लीकेशन इसमें एक सीट खाली है, ड्राफ्टमैन सिविल में दो सीटें खाली हैं, ड्राफ्टमैन मैकेनिक में एक सीट खाली है, इलेक्ट्रीशियन में एक सीट खाली है, फिटर में एक सीट खाली है, फाउंड्री में एक सीट खाली है, टर्नर में एक सीट खाली है, मैकेनिक मोटर व्हीकल में एक सीट खाली है, आरएसी में एक सीट खाली है, ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी में एक सीट खाली है, इंजीनियरिंग ड्राइंग इंस्ट्रक्टर या ट्रेनिंग ऑफिसर के लिए एक सीट खाली है और IBM diploma IT network cloud का जो एक्सीलेंस सेंटर बना होता है उसके लिए एक सीट खाली। तो आप देख सकते हैं सिर्फ कोलकाता में ही जो लगभग सीट्स की संख्या है वो बहुत ज़्यादा है। लगभग यहाँ पे दस सीटों की जो है टोटल रिक्वायरमेंट है, मतलब यहाँ पे दस ट्रेनिंग ऑफिसर्स की गेस्ट फैकल्टी के रूप में रिक्वायरमेंट है। तो जो लोग भी कोलकाता में इंटरेस्टेड हैं वो कोलकाता एन एस टी I की वेबसाइट पे जाके वहाँ पे सीधे अप्लाई कर सकते हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं लेटर में प्रॉपरली ये चीज़ मेंशन कर दी गई है। आप देख सकते हैं जो बी पॉइंट है इसमें चीज़ लिखा हुआ है, selection criteria would be based on written and skill test. तो जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट के बेसिस पे होगा और जो आपने कंसर्न एक्सपीरियंस लगाया हुआ है उसके बेसिस पे ही होगा। और आप उसी ट्रेड में अप्लाई कर सकते हैं जिस ट्रेड में आपने सीटीआई किया हो। और ट्रेड या बाकी एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पे जाके जो डिफरेंट वीडियोस पड़े हुए हैं यूपी इंस्ट्रक्टर वो एज़ पर डीजीटी नॉर्म्स ही हैं, आप उनको देख सकते हैं, उसी के बेसिस पे आप अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं एनएसटीआई वडोदरा में जो वैकेंसी निकली हुई है, इसमें बेसिक कॉस्मेटोलॉजी में एक सीट है, ड्रेस मेकिंग में एक सीट है, कोपा में एक सीट है, फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी में एक सीट खाली। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार सीट्स खाली हैं। तो जो लोग भी वडोदरा में रहने वाले हैं या आसपास के वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। NSTI Hyderabad में आप देख सकते हैं इलेक्ट्रीशियन में दो सीटें खाली हैं, फीटर में एक सीट खाली है, वेल्डर में एक सीट खाली है, मैकेनिक मोटर व्हीकल में एक सीट खाली है, ADIT जो है उसमें एक सीट खाली है, C T S and C I T S में इंजीनियरिंग ड्राइंग में एक सीट खाली है, ऑल ट्रेड्स ट्रेनिंग मेथडोलॉजी के लिए एक सीट खाली है, all trades workshop calculation and science के लिए एक सीट खाली है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आपकी सैलरी होगी वो प्रति घंटे के हिसाब से होगी, लेकिन वो किसी भी शर्त में अगर आपकी सैलरी प्रति घंटे के हिसाब से होने के बाद भी अगर तीस हज़ार रुपये प्रति माह से इंक्रीज़ होती है तो आपको जो सैलरी है वो तीस हज़ार रुपये प्रति माह के बेसिस पे ही मिलेगी। मतलब प्रति घंटा की सैलरी और तीस हज़ार में से जो भी मिनिमम होगा वो सैलरी आपको प्रोवाइड की जाएगी। NSTI W Jaipur, जो जयपुर में महिला NSTI है, उसमें आप देख सकते हैं कोपा के लिए एक सीट खाली है, ड्रेस मेकिंग के लिए एक सीट खाली है, फैशन टेक्नोलॉजी के लिए एक सीट खाली है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस कोपा के लिए एक सीट खाली है और सेक्रेटेरियल प्रैक्टिस के लिए दो सीटें खाली हैं। तो ऐसे जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं, डिग्री, डिप्लोमा या आईटीआई वाले बच्चे जिनके पास रिलेटिव एक्सपीरियंस है एक साल, दो साल और तीन साल का, और उनके पास सीटीआई की सर्टिफिकेट है, तो वो लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं, वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं और रिटर्न एग्जाम के बेसिस पे उनका सिलेक्शन होगा। आप देख सकते हैं N S T I W Patna, जो पटना में वुमेन NSTI है, उसमें फैशन डिज़ाइन की एक सीट खाली है और कॉस्मेटोलॉजी की एक सीट खाली है, फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी पे दो सीटें खाली हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक की एक सीट खाली है। तो ऐसे जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। NSTI Hyderabad जो है उसमें आप देख सकते हैं ड्रोन पायलट के लिए एक सीट खाली है, CSA पे एक सीट खाली है, CHNM के लिए एक सीट खाली है, ट्रेनिंग मेथडोलॉजी के ट्रेनिंग ऑफिसर के लिए एक सीट खाली है, कोपा के और ये जो सीट्स हैं ये पूरी की पूरी सीट्स आपकी हैदराबाद में खाली हैं। तो जो भी हैदराबाद के जो लोग हैं या इंटरेस्टेड हैं वो लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं।
जो पूरा प्रोसेस होगा मैं बार बार बताना चाहूँगा, ये पूरा का पूरा प्रोसेस जो आपका होगा वो एकदम फेयर तरीके से रिटन एग्जाम और स्किल टेस्ट के बेसिस पे होगा। तो अगर आप डिज़ायर्ड क्वालिफिकेशन को फुलफिल करते हो तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि जो इसका जो पेमेंट है वो आप देख सकते हैं तीस हज़ार प्रति माह तक इसका पेमेंट बन रहा है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एन एस टी I Indore, जो भी लोग एम पी के रहने वाले हैं, एम पी के आसपास के हैं, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कोपा के लिए एक सीट खाली है, कॉस्मेटोलॉजी के लिए एक सीट खाली है, सेक्रेटरियल प्रैक्टिस के लिए एक सीट खाली है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के लिए एक सीट खाली है। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं इंदौर के लिए वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और ट्रेनिंग ऑफिसर के पोस्ट पे आप एज ए गेस्ट फैकल्टी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। N S T I Allahabad जो है, तो N S T I Allahabad जो है, एन एस टी I ये वुमेंस का एन एस टी I है, इसमें आप देख सकते हैं सी एस ए पे एक सीट खाली है, ड्रेस मेकिंग के लिए एक सीट खाली है, फैशन डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी के लिए एक सीट खाली है, कोपा के लिए एक सीट खाली है, कॉस्मेटोलॉजी के लिए एक सीट खाली है, ड्रेस मेकिंग के लिए एक सीट खाली है, फैशन डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी के लिए एक सीट खाली है, सेक्रेटरियल प्रैक्टिस के लिए एक सीट खाली है, सॉफ्ट स्किल्स के लिए एक सीट खाली है और ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी के लिए एक सीट खाली है। तो जो भी ऐसे लोग इंटरेस्टेड हैं जो इलाहाबाद में अप्लाई करना चाहते हैं तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार छोटी से छोटे पॉइंट पे भी अगर कोई आपको इशू हो तो आप हमारे पास कमेंट कर सकते हैं कि सर इस ट्रेड के इंस्ट्रक्टर के लिए कॉल क्या क्वालिफिकेशन है, इसके लिए क्या अनुभव होना चाहिए, हम अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। आप कमेंट करिए, आपको ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर ही उसका response with suitable video provide करा दिया जाएगा। या आप कहाँ से अप्लाई करें ये सब आप देख सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो ये एन एस टी आईज़ हैं इनका एक वेबसाइट बना हुआ है, आप हर वेबसाइट पे जाके वहाँ से डायरेक्टली लिंक पे क्लिक करके भी अप्लाई कर सकते हैं और आप वहाँ पे उसके पात्र हो सकते हैं। N S T I Jammu जो है श्रीनगर एंड लेह के लिए, इसमें आप देख सकते हैं सी एस ए के लिए एक सीट खाली है, सोलर टेक्नोलॉजी के लिए एक सीट खाली है, स्मार्टफोन टेक्नीशियन के लिए एक सीट है, I O T in smart health care at N S T I Srinagar के लिए दो ट्रेनिंग ऑफिसर या गेस्ट फैकल्टी की रिक्वायरमेंट है। शिमला के लिए आप देख सकते हैं एस पी के लिए एक सीट है, डी टी पी ओ के लिए एक सीट है, डी एम सी के लिए एक सीट है और एन एस टी I Kolkata के लिए कोपा के लिए एक सीट है, कॉस्मेटोलॉजी के लिए एक सीट है, फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी के लिए एक सीट है, सी एस ए के लिए एक सीट है, कॉस्मेटोलॉजी के लिए एक सीट है, फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी के लिए एक सीट है, ड्रेस मेकिंग के लिए एक सीट है और टर्नर के लिए एक सीट है। तो जो लोग भी relative experience with relative qualification है वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। रिलेटिव एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन के लिए आप हमसे कंसर्न कर सकते हैं कि आपके पास किस ट्रेड में या कैसा एक्सपीरियंस है, आप अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
आप देख सकते हैं जो एन एस टी I कानपुर है, इसमें एक बहुत बड़ी भर्ती है। एन एस टी I कानपुर में ड्रेस मेकिंग में एक है, टर्नर में एक है, कोपा में एक है, स्टेनो में एक है, फैशन डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी में एक सीट खाली है और सेक्रेटरियल प्रैक्टिस इंग्लिश में एक सीट खाली है। नोएडा में भी बहुत अच्छी वैकेंसी आप देख सकते हैं। फैशन डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी पे दो सीट खाली है, कोपा पे एक सीट है, फैशन डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी पे दो सीट है, स्टेनोग्राफी हिंदी पे एक सीट है। और आप हैदराबाद में देख सकते हैं N S T I W जो वुमेंस का स्पेशली जो एन एस टी I है उसमें एक सीट खाली है फैशन की, फैशन डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी की एक सीट खाली है, सेक्रेटरियल प्रैक्टिस की एक सीट खाली है, computer operator and programming assistant COPA की दो सीटें खाली हैं। N S T I Mohali, जो मोहाली में एन एस टी I है उसमें फैशन एंड डिज़ाइन टेक्नोलॉजी में एक सीट खाली है, तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एन एस टी I Chennai में सी एस ए की एक सीट खाली है, प्लम्बर ट्रेनिंग ऑफिसर या गेस्ट फैकल्टी के लिए एक सीट खाली है, बेंगलोर में फिटर के लिए एक सीट खाली है, भुवनेश्वर में सोलर टेक्नीशियन के लिए एक सीट खाली है, तिरुवनंतपुरम में को, कोपा पे दो सीट है और डी टी पी ओ पे एक सीट है और ड्रेस मेकिंग पे एक सीट खाली है। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं इस पे अप्लाई कर सकते हैं। जो तिरुवनंतपुरम है उसमें और भी सीट्स खाली हैं, फिटर पे एक सीट है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक पे एक है, इलेक्ट्रीशियन पे दो हैं, ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी पे एक सीट है और वर्कशॉप कैलकुलेशन सॉफ्ट स्किल्स पे एक टीचर की रिक्वायरमेंट है। एन एस टी I Haldwani के लिए जो है डी एम एम पे एक सीट है, फीटर पे दो सीट है, मशीनिस्ट पे एक सीट है, टर्नर पे एक सीट है, आर ओ डी ए में एक सीट है। एन एस टी I Dehradun में इलेक्ट्रीशियन पे दो सीट खाली हैं, सी एस ए पे तीन सीट खाली हैं, सी एच एन एम पे दो सीट है, सी टी एस कॉस्मेटोलॉजी पे एक सीट है, सेक्रेटरियल प्रैक्टिस पे एक सीट है, ड्रेस मेकिंग पे एक सीट है। तो जो लोग भी अगरतला में इंटरेस्टेड है वो कॉस्मेटोलॉजी पे अप्लाई कर सकते हैं, सेक्रेटेरियल प्रैक्टिस की सीट पे अप्लाई कर सकते हैं, ड्रेस मेकिंग पे अप्लाई कर सकते हैं। एन एस टी I Trichy पे आप देख सकते हैं, एन एस टी I Trichy में फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी पे एक सीट खाली है, फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी पे सी टी एस के अंडर एक सीट खाली है और सेक्रेटरियल प्रैक्टिस पे एक सीट है। एन एस टी I Mumbai में आप देख सकते हैं इलेक्ट्रीशियन में एक सीट खाली है, फिटर में दो सीट खाली है, सी एस ए पे दो सीट्स हैं, M M V training officer के लिए एक सीट है, टर्नर पे एक सीट है, मशीनिस्ट पे एक सीट है, इंजीनियरिंग ड्राइंग पे एक सीट है, ड्राफ्टमैन मैकेनिक पे एक सीट खाली है। पी ओ टी इंस्ट्रक्टर के लिए या P O T training officer के लिए दो सीट खाली है, वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस पे दो सीट खाली है। एन एस टी I Mumbai जो है स्पेसिफिक फॉर वुमेन, इसमें आप देख सकते हैं कॉस्मेटोलॉजी पे एक सीट है, फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी पे एक सीट है, पी ओ टी पे एक सीट खाली है। एन एस टी I Ludhiana आप देख सकते हैं, लुधियाना में इलेक्ट्रीशियन के लिए दो सीट है, सी एस ए के लिए एक सीट है, मैकेनिक डीजल के लिए एक सीट है, मशीनिस्ट के लिए एक सीट है। एन एस टी I Panipat पे आप देख सकते हैं सरफेस ऑर्नामेंट एंड टेक्नोलॉजी के लिए एक सीट है, स्विंग टेक्नोलॉजी पे एक सीट खाली है। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं पानीपत के लिए वो यहाँ पे आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं 27 दिसंबर 2018 का ये लेटर है।
ये है रिम्बर्समेंट के रिगार्डिंग जो गेस्ट फैकल्टीज़ होंगी उनकी कितनी सैलरी होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो थ्योरी होगा उसके लिए थ्री आवर्स मैक्सिमम और प्रैक्टिकल के लिए चार आवर्स के लिए जो सैलरी रखी गई थी पहले वो दो सौ रुपये प्रति घंटा के हिसाब से रखी गई थी, ये अभी भी दो सौ रुपये प्रति घंटा के हिसाब से ही है। और ये मैक्सिमम जो है वो तीन हज़ार, तीस हज़ार तक जा सकती है, उससे अगर ऊपर जाती है उस पर भी आपको तीस हज़ार रुपये मिलेंगे। ये सी टी एस के लिए है। लेकिन जो सी I T S के लिए है, मतलब एन एस टी आईज़ वगैरह के लिए, जहाँ पे आप सी टी आई के जो अगर आप बनते हैं गेस्ट फैकल्टी तो उसके लिए दो सौ पचास रुपये प्रति घंटा और एट मैक्स तीस हज़ार रुपये प्रति घंटे के हिसाब से होगा, जिसमें आपको थ्योरी की तीन क्लासेस और प्रैक्टिकल की चार क्लासेस लेनी होंगी। बाकी अगर आप ए वी टी में गेस्ट फैकल्टी के लिए रखे जाते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये प्रति घंटा के हिसाब से इसमें जो सैलरी है वो रखी गई है। मैक्सिमम जो आपकी सैलरी होगी वो किसी भी सरकमस्टेंसेस में तीस हज़ार रुपये प्रति माह से ज़्यादा नहीं जाएगी। बाकी आप जो ये आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है the maximum reimbursement paid to any guest faculty would not exceed the thirty thousand per month. और इसमें जो डिज़ायर्ड क्वालिफिकेशन है जो इंस्ट्रक्टर्स की वो एज़ पर डीजीटी नॉर्म्स है। मैं आपको फिर से एक बार क्लियर करना चाहूँगा, आपने अगर डिग्री किया हुआ है रिलेटिव ट्रेड में तो आपके पास डिग्री के साथ साथ एक साल का रिलेटिव एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपके पास सीटीआई होना चाहिए। उसके बाद ही आप किसी भी रिलेटिव फील्ड में या Training officer के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो आपके पास दो साल का अनुभव होना चाहिए, रिलेटिव अनुभव होना चाहिए और आपके पास सीटीआई होना चाहिए। और अगर आपने आईटीआई या अप्रेंटिसशिप किया हुआ है तो आपके पास तीन साल का अनुभव होना चाहिए और आपके पास सीटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए। सीटीआई सर्टिफिकेट जो है ये एक मस्ट कंडीशन है और आपका जो एक्सपीरियंस होना चाहिए वो रिलेटिव एक्सपीरियंस होना चाहिए। आप किसी भी सर्कमस्टेंसेस में टीचिंग एक्सपीरियंस जो शो करेंगे वो सीटीआई के बाद का शो कर सकते हैं। इसमें आपको प्रिविलेजेस भी मिलेंगे और जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो पूरा का पूरा रिटन टेस्ट और आपका स्किल टेस्ट होगा। और भी अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए हो या कोई भी आपको डाउट आ रहा होगा कहाँ से भरना है क्या करना है तो आप उसके लिए हमारे पास कमेंट कर सकते हैं और आपको एक रिलेटिव इन्फॉर्मेशन उससे रिलेटेड प्रोवाइड करा दी जाएगी। आप हमारे वीडियो से कन-, के साथ कनेक्टेड रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। हाँ, लास्ट में एक पॉइंट मैं और बताना चाहूँगा कि जो ये वैकेंसीज़ हैं ये आप कंसर्न NSTI की जो वेबसाइट है डीजीटी द्वारा जो मेंटेन की जा रही हैं उसमें आप जाके डायरेक्टली लिंक देख सकते हैं, वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। और जो क्वालिफिकेशन से रिलेटेड अगर आपको वीडियो चाहिए हो तो आप हमारे पास कमेंट करिए, हम आपको रिलेटिव ट्रेड में क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए उसका वीडियो प्रोवाइड करा देंगे। Thank you.